हेलो welcome, आप देख रहे हैं billi4you और मैं हूं तौसीफ़। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि TP-link के default username and password को कैसे change करते हैं। और इस वीडियो के लिए रिक्वेस्ट किया है मुझे तरुण भोजवानी ने। चलिए इनका मैसेज पढ़ते हैं। इन्होंने लिखा है, मुझे wifi का username and password change करना है, ऑप्शन सेटिंग नहीं मिल रही है, sir ji please help me. जो default name admin and password admin होता है वो change करना है, प्लीज़ हेल्प, आप ये वीडियो बनाओ। और इसके बाद इन्होंने यहाँ पे थोड़ा सा मुझे मस्का लगाया है। इन्होंने लिखा है, मैं आपकी सब वीडियो देखता हूँ और thanks आप अपलोड करते हो, प्लीज़ ये वीडियो भी बनाओ, I am waiting sir, please help. तो तरुण भोजवानी जी, मैं आपकी रिक्वेस्ट पे ये वीडियो बना रहा हूँ और मैं अपने व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स को भी ये कहना चाहूँगा कि आप भी मुझे वीडियो की रिक्वेस्ट कर सकते हैं। कैसे, ये मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँगा। हम सभी को पता है कि TP-link का default username admin admin होता है और इसे change करना काफ़ी ज़रूरी है सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। हो सकता है कि मैं आपके wifi से कनेक्टेड हूँ और मुझे पता है कि TP-link का default username and password क्या होता है और मैंने password change कर दिया और मैंने आपको ही ब्लॉक कर दिया, तो ये थोड़ी सी मुश्किल आपके लिए हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं कि कैसे username and password change करेंगे और ये ऑप्शन कहाँ पे अवेलेबल है। तो ओपन कीजिए अपना ब्राउज़र और टाइप कीजिए लिंक बार में one nine two dot one six eight dot zero dot one and इस आईपी एड्रेस को ओपन कीजिए। अब ये देखिए यहाँ पे लॉगिन के लिए आ गया, तो यहाँ पे सिंपली मैं लॉगिन करूँगा। अभी जो मेरा डिफ़ॉल्ट है एडमिन And password भी जो डिफ़ॉल्ट होता है एडमिन एंड लॉगिन। ये देखिए TP-link यहाँ पे ओपन हो गया पूरा, यहाँ पे सेटअप सब कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ज़्यादा डिटेल्स में नहीं बताऊंगा, मैं आपको सिंपली बताऊंगा कि default user name and password कैसे change करते हैं। तो आप अगर यहाँ पे देखें सिस्टम टूल्स सबसे लास्ट ऑप्शन है। सिस्टम टूल्स के अंदर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है एंड यहाँ पे password का ऑप्शन है, तो password पे क्लिक कीजिए। तो ये देखिए यहाँ से password के लिए आ गया, यहाँ से हम Username And Password जो है वो change कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन जो है ओल्ड यूज़र नेम। तो ओल्ड यूज़र नेम क्या है, एडमिन, एंड ओल्ड password भी जो है हमारा वो एडमिन है। यहाँ पर मैं न्यू यूज़र नेम इंटर करूँगा, मैं यहाँ पे डालता हूँ B I double L I four Y O U and new password. New password मैं क्या डालूँ, मैं आपको नहीं बताऊँगा।
Okay, and password enter करने के बाद सेव पे क्लिक कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पे फिर से लॉगिन करने के लिए आ गया, क्योंकि मैंने जो यूज़र आईडी एंड password है वो मैंने change कर दिया है। तो मैं यहाँ पे फिर से लॉगिन करूँगा, B I double L I four Y O U, billi4you and password जो भी मैंने दिया था F O R sorry okay and login. ये देखिए हमारा फिर से लॉगिन हो गया। यहाँ से आप चाहें तो सेव password कर सकते हैं, नो। तो मैं आपको फिर से बता दूं, आपको सबसे लास्ट ऑप्शन TP-link में यहाँ पे मिल जाएगा सिस्टम टूल्स। सिस्टम टूल्स में आपको जाना है password में, और यहाँ पे आपको पहले old user name and password डालना है। अगर आप डिफ़ॉल्ट यूज़ कर रहे हैं तो यूज़र नेम में आप डालिए एडमिन एंड password में भी एडमिन, और यहाँ से आप change कर सकते हैं इसे new user name and new password. फिर से आपको confirm new password and simply यहाँ से सेव कर दीजिए। तो इस तरीके से आप default user name and password change कर सकते हैं, या फिर आप बाद में भी password change कर सकते हैं। ये डिफ़ॉल्ट की बात नहीं हो रही है, आप कभी भी चाहें तो इस तरीके से change कर सकते हैं। यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। इस पे मैंने एक वीडियो बनाई थी कि कैसे हम देखेंगे कि कौन हमारा wifi यूज़ कर रहा है और उस पर्सन को या उस डिवाइस को कैसे ब्लॉक करेंगे। अगर आप ये वीडियो भी देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से ये वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दी गई है। तो तरुण भुजवानी जी, ये था आपका वीडियो रिक्वेस्ट। अब मैं आपको बता दूं कि आप भी कैसे एक सक्सेसफुल वीडियो रिक्वेस्ट कर सकते हैं। आपको कुछ भी नहीं करना है, मेरे वेबसाइट पे विजिट करना है। आपको billi4you वेबसाइट पे जाना है। सबसे टॉप पे अगर आप देखें तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं, question answer and request for video. अगर आप कुछ क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप यहाँ से पूछ सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा कि मैं अगर आपको जवाब देता हूँ, अगर सेम प्रॉब्लम किसी और को भी होगी, या फिर आप भी यहाँ पर आकर के कुछ सर्च कर सकते हैं कि ये क्वेश्चन पहले पूछा गया है नहीं। जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ क्वेश्चन आंसर, तो ये देखिए यहाँ पे पूरा एक फॉर्म है। आप यहाँ से सबसे पहले कैटेगरी चूज़ कीजिए कि आप किस कैटेगरी से रिलेटेड सवाल पूछना चाहते हैं। यहाँ पे टैग आप डाल दीजिए कि मतलब जो भी सवाल आप पूछना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल एंड्रॉयड से रिलेटेड, एंड्रॉयड में आप टीवी से रिलेटेड पूछना चाहते हैं तो कुछ टैग यहाँ पे डाल दीजिए। आप यहाँ पे क्वेश्चन डाल सकते हैं, फॉर एग्जांपल how to, अगर वो क्वेश्चन पहले ही पूछा जा चुका होगा तो वो क्वेश्चन आपका यहाँ पे आ जाएगा या उससे रिलेटेड मैचिंग वर्ड यहाँ पे आ जाएगा ऑटोमेटिकली। एंड then आप अपना क्वेश्चन यहाँ पे टाइप कीजिए और आस्क रिक्वेस्ट पे क्लिक कर दीजिए, तो आपका क्वेश्चन जो है वो यहाँ नीचे सबमिट हो जाएगा। आप यहाँ से क्वेश्चन देख सकते हैं, आंसर भी दे सकते हैं। तो अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ क्वेश्चन आंसर में आकर के यहाँ पे क्वेश्चन छोड़ दीजिए। अगर आप वीडियो रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका जो प्रॉब्लम है उस पर वीडियो बने, तो आप रिक्वेस्ट फॉर वीडियो में आइए।
और यहाँ पर आप रिक्वेस्ट फॉर्म फिल कीजिए। First name, last name, your email and mobile number optional है। Gender male, female and other. Choose category, आप कैटेगरी यहाँ पर भी चूज़ कर सकते हैं। एंड आप अपना मैसेज टाइप कीजिए और सेंड कर दीजिए। यहाँ पे टर्म एंड कंडीशंस हैं, आप उसे एक्सेप्ट कीजिए एंड सेंड कर दीजिए। तो इस तरीके से आपका जो रिक्वेस्ट है वो मेरे पास आ जाएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। ऐसे ही और भी अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने से फ़ायदा ये होगा कि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको उसकी नोटिफिकेशन आ जाएगी और आप हमारी कोई भी वीडियो मिस नहीं कर सकते। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। And finally thank you for watching.